योग्यता कर रही पुकार। सीटें जोड़ो बाईस हजार। योग्यता कर रही पुकार। सीटें जोड़ो बाईस हजार। योग्यता कर रही पुकार। सीटें जोड़ो बाईस हजार। एक लाख सैंतीस हजार। पूरा करो।
उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी हैं, लगातार एक सौ पचासी दिनों से अपनी मांग सरकार तक पहुंचा रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी प्रकार से कोई सुनवाई नहीं हुई है। बता दें, बाईस हजार रिक्त पदों को लेकर तमाम अभ्यर्थी UttarPradesh के अलग-अलग जिलों से राजधानी लखनऊ में लगभग दो सौ दिन पूरे होने वाले हैं। उतने लंबे समय से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं और अपने हक की आवाज़ सरकार तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। कई तरीकों से इन लोगों ने सरकार तक अपनी बात पहुंचाई है, उसके बाद भी कोई अच्छा एक रिस्पांस मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। हम इस वक्त मौजूद हैं एससीईआरटी कार्यालय के पीछे, जहां पर धरना चल रहा है। यहीं अभ्यर्थियों से बात करेंगे, कहां तक बात पहुंची है और क्या आश्वासन दिया जा रहा है, क्या कहा जा रहा है आपसे।
मैम, स्थिति यह है कि हम लोग लगातार आज एक सौ पचासी दिन से यहाँ पर पानी की टंकी के नीचे बैठे हुए हैं, लेकिन आश्वासन ही मिल रहा है। अभी तक जो है सरकार हमारे मैटर पर स्टैंड नहीं कर रही है, क्या करेगी कैसे करेगी कोई पता होता नहीं है। हम लगातार मंत्रियों से, विधायकों से अपनी बात रखने के लिए मिल रहे हैं। उनकी तरफ से बस यही होता है कि हाँ हम आपका मैटर समझेंगे, और कुछ माम-, कुछ मंत्री ये कहते हैं कि आपका मामला संज्ञान में भी है। आज हमने प्रयास किया कि दारुल सफा में जाकर के अपने विधायकों से मिला जाए, मुलाकात भी हुई, उन, उनको ज्ञापन भी दिया गया, उनसे ये अनुमति की गई, अनुनय विनय किया गया कि आप इस समय विधानसभा सत्र चल रहा है, उसमें, उसमें आकर के आप हमारा मैटर उठाइए, हमारे मामले को जो है सरकार संज्ञान में लाइए कि सरकार के कान तक हमारी बात पहुंचे, उनको ये लगे कि हम समस्याग्रस्त हैं। इतने दिन से एक सौ पचासी दिन का धरना बहुत बड़ी बात होती है, हम यहाँ से डिगे नहीं हैं, हिम्मत हारे नहीं हैं। आपने लाठियाँ चला ली, जेल भिजवा दिया, और आए दिन हम आप देखते हैं कि जहाँ हमारा धरना प्रदर्शन होता है वहाँ पुलिस बल के द्वारा लाठी का प्रहार किया जाता है, मोबाइलें तोड़ी जाती हैं। हमको किसी भी तरह से जो है यहाँ पे रहने के लिए सरकार तैयार नहीं है कि यहाँ पे लोग रुकें, ये इनका धरना चले, लेकिन उसके बावजूद भी हम लोग डटे हैं, यहाँ से हिले नहीं हैं। और
जैसे लगातार आप लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपकी मांगे पूरी कर दी जाएं, इसी क्रम में आप लोग उप मुख्यमंत्री से भी मिले हैं, तो वहां से क्या रिस्पांस मिला है?
जी, वहाँ से बोलते हैं कि ठीक है आपका मामला प्रोसेस में है, लेकिन हमें मतलब केवल आश्वासन नहीं चाहिए, बहुत दिन होते हैं। एक सौ।
क्या कहेंगे, कितनी उम्मीद लग रही है कि चुनाव से पहले पहले कुछ बात बन सकती है?
चाहता हूँ कि अधिकारियों की हीला हवाली में ना आए, वो खुद स्वयं संज्ञान लें, क्योंकि प्रदेश का मुखिया ही पूरे प्रदेश का एक चलाने वाला होता है, तो उसे उन्हें खुद संज्ञान में लेना चाहिए, क्योंकि एक सौ अस्सी दिन बहुत लंबी लड़ाई हम लड़ चुके हैं। अब हमारे धैर्य टूट चुका है, कहीं ऐसा ना हो कि हमारा धैर्य ये ऐसा हो जाए कि Yogi Sarkar इस धैर्य के बहाव में बह जाए।
चुनाव भी काफी करीब है, धीरे धीरे सारी धाराएं भी अभी लग चुकी है, आचार संहिता भी लग जाएगी, तो कब तक यहाँ बैठ पाएंगे आप?
हम सरकार से हाथ जोड़ के एक बात कहना चाहते हैं, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, अभी भी सब कुछ आपके पक्ष में ही है। अगर ये बाईस हजार परिवार बिगड़ गया तो आपको लेने के देने पड़ जाएंगे, और अगर आप नहीं, अगर हमारी बातें मानते तो हम लोग इसके बाद अब कुछ ऐसा करेंगे जिससे आपके विधायकों को अपनी जमानत बच-, बचाना बहुत मुश्किल पड़ेगा। फिर UttarPradesh सरकार, BJP सरकार हम लोगों से ये ना कहे कि ये क्या हुआ।
क्यों, आप तो योगी जी के समर्थक हैं, तो अब क्या उम्मीद कर रहे हैं उनसे कि कब तक आपकी मांगे पूरी हो जाएंगी?
हमें एक सौ पचासी दिन हो गए, पर कहीं ना कहीं अधिकारियों की गलतियों के कारण हम लोग यहाँ टिके हुए हैं। हमें योगी जी पर आज भी विश्वास है क्योंकि वो एक संत हैं और वो हमेशा योग्यता के पक्षधर रहे हैं, परंतु अधिकारी के माध्यम से उनको जो बहला फुसला के दूसरी बातें बताई जा रही हैं कि भर्ती पूरी हो चुकी है, ये लड़के ऐसे ही धरना दे रहे हैं, तो मैं बता देना चाहता हूँ कि आप अधिकारियों की बात में मत आइए। आप यहाँ आके इन अभ्यर्थियों को देखिए, आप यहाँ मतलब अपने समर्थकों को रोता हुए छोड़ रहे हैं। आप अगर अधिकारियों की गलतियों को स्वीकार नहीं करेंगे तो एक दिन ऐसा आएगा जैसे मछली होती है ना, वो तालाब में घमंड में रहती है, पर जिस दिन तालाब सूख जाता है तो वही मछलियों को चींटियां खा जाती हैं। हम वो चींटियां हैं, अगर आप संज्ञान में नहीं लेते हैं तो आपकी सरकार गिराने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, क्योंकि दो हज़ार बाईस का चुनाव नज़दीक है और यहाँ पे सब लोग एकदम ये देख रहे हैं कि सरकार क्या स्टंट ले रही है।
तो देखा आपने, हमने अभ्यर्थियों से बात करी है, इन लोगों ने ये साफ कर दिया है कि एक लंबा समय हो गया है संघर्ष करते करते, ये धरना आगे भी जारी रखेंगे और अपनी मांग सरकार से लगातार करते रहेंगे। लेकिन अगर जल्द से जल्द मांगे पूरी नहीं हुई तो इन लोगों ने ये भी ऐलान कर दिया है कि UttarPradesh के हर जिले में जाकर ये BJP का खुलेआम विरोध करेंगे, जिसका खामियाजा सरकार को दो हज़ार बाईस के चुनाव में देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन अभय के साथ मैं शिवांगी, JMD Khabar, लखनऊ।